राधे राधे, मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं Capital TV के एक खास कार्यक्रम kalchakra में, जहां आप सभी दर्शक मुझसे हर सप्ताह जुड़ते हैं और जानते हैं अपने जीवन में घटित होने वाली घटनाओं के विषय में कैसा है आपका जीवन, क्या आपके लिए इस सप्ताह खास होने वाला है और क्या तकलीफें आ सकती हैं, सब कुछ आपको जानने को मिलेगा। तो आइए आरंभ करते हैं और जानते हैं क्या इस सप्ताह में खास। तो 26 तारीख जिस दिन से सप्ताह शुरू होगा और 1 जून तक चलेगा, तो 26 तारीख को पड़ने वाली है संकटी श्री गणेश चतुर्थी। क्योंकि गणेश जी की चतुर्थी पड़ रही है तो ये तय मानकर चलिए इस सप्ताह बहुत सारी विघ्न बाधाएं गणेश जी स्वयं काटने वाले हैं, विद्या बुद्धि के दाता हैं। अगला व्रत जो त्योहार पड़ेगा वो पड़ेगा 28 तारीख को, 28 मई को ज्येष्ठ भौम अर्थात बड़ा मंगल पड़ने वाला है। बड़े मंगल में हनुमान जी की पूजा होती है और जो है हमारे यहाँ कानपुर, लखनऊ जो इत्यादि जो क्षेत्र हैं, इस प्रकार के अवध क्षेत्र में भंडारे का आयोजन किया जाता है। बहुत बड़ी मात्रा में भंडारे होते हैं जिसमें हनुमान जी को भोग लगाकर प्रसाद का वितरण किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन अन्नदान करने पर जीवन में अन्न की तृप्ति होती है। तो अन्नदान करें निश्चित तौर पर। जो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, जाएं कहीं किसी गरीब को जिसको भोजन ना मिला हो, जाइए एक दिन भोजन करा कर आइए, इसी बहाने से ही भोजन कराइए उस व्यक्ति को और हनुमान जी को भोग लगाने के बाद भोजन कराइए, क्योंकि बाबा ही हैं जिनसे कहा जाता है कवन सुकाज कठिन जगमाही, जो नहीं होई तात तुम पाही। हे भगवान, आज तो इसको आपके भोग का भोजन मिल रहा है और आपकी कृपा से कभी ऐसा ना हो कि ये भोजन ना कर पाए, सदैव आपकी कृपा से इस व्यक्ति को भोजन मिलता रहे, ऐसी कामना करें। 31 तारीख को शीतला अष्टमी है, त्रिलोकीनाथ जयंती है, त्रि, त्रिलोकीनाथ अष्टमी है, जो बंगाल में जिसका पूजन होता है त्रिलोकीनाथ अष्टमी को। अब आइए जानते हैं राशिफल के विषय में, किसकी राशि क्या कहती है, किसके लिए बाधाएं और किसके लिए विपदाएं और किसके लिए हर समस्या का समाधान होने वाला है। तो मेष राशि के हमारे जो जातक हैं, इस सप्ताह में उनके जीवन में कुछ खुशियां बढ़ने वाली हैं, कुछ उनके काम बनने वाले हैं, पर पैसे के नुकसान भी होने वाले हैं। पैसा आपकी राशि के जातकों का इस सप्ताह डूब सकता है, तो व्यापार रोजगार में निवेश करने से पहले थोड़ा सा सावधानी से इस बात का विचार कर लें कि आप सही जगह निवेश कर रहे हैं या नहीं, अन्यथा किसी अपने करीबी की सलाह ले लें, वो भी आपके लिए कारगर होगी। अगली हमारी राशि जो है वृषभ राशि, उसकी चर्चा करते हैं। वृषभ राशि के जातकों को अपने कार्य क्षेत्र में नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, जहां काम कर रहे हैं, जो नौकरी वाले लोग हैं उनकी बात कर रहा हूं मैं। व्यापारियों को इस सप्ताह लाभ होगा, और परिवार की स्थितियां भी आपके इस सप्ताह कुछ खुशदायक बनी रहने वाली, कुछ खुशियां मिलने वाली हैं। शारीरिक तौर पर नियंत्रण रखें अपने आसपास घटित होती घटनाओं के विषय में, अपने भोजन पर, अपनी दैनिक दिनचर्या पर, तो वो भी सुधर सकता है। अगली राशि मिथुन के विषय में चर्चा करते हैं। तो मिथुन राशि के जातक इस सप्ताह अनहोनी घटना के डर में अपने आप को आशंकित पाने वाले हैं। कई बार लगेगा कि कुछ गलत ना हो जाए, कुछ गलत ना हो जाए, तो चीजें काफी खराब जाती हुई इस सप्ताह मुझे दिखाई देती हैं। व्यापार रोजगार में चीजें खराब नहीं होंगी, वहां आपको लाभ मिलेगा, आपका काम बन जाएगा, वहां चीजें आपके लिए पक्षधर रहने वाली हैं। अब अगली राशि हमारी जो है कर्क राशि, उसकी चर्चा करते हैं। तो कर्क राशि के जातकों के लिए सप्ताह विपत्तियां आने वाली हैं, रोग के रूप में और साथ ही किसी वाहन दुर्घटना के रूप में। परिवार आपका आपके साथ खड़ा हो जाएगा, पर आपको अपने मस्तिष्क को स्थिर रखने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका मस्तिष्क स्थिर रहेगा तो आप इस घटना से अपने आप को बचा सकते हैं, अन्यथा इस सप्ताह आपको कई प्रकार की विपत्तियों का सामना करना पड़ सकता है, रोग और दुर्घटना जिसमें से मुख्य है। अब अगली राशि हमारी जो है सिंह राशि, उसकी चर्चा करते हैं। तो सिंह राशि के जातकों को जीवन में कई प्रकार के सुख इस सप्ताह मिल सकते हैं, पर कुछ आसपास हो रहा अनुचित कार्य भी आपको इस सप्ताह प्रभावित करने वाला, किसी और के साथ गलत हो रहा होगा वो आपको प्रभावित करेगा, आपके मन को प्रभावित करेगा। तो निश्चित तौर पर यह सप्ताह आपके लिए अच्छा है, जाइए उसका विरोध करिए, परंतु अपने आप को पुलिस प्रशासन इत्यादि से बचाकर। अगली जो हमारी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जो जातक है इस सप्ताह किसी की कुचेष्टा, किसी के बुरे विचार, किसी के षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। साथ ही जीवन में सुख बढ़ेगा, कुछ समस्याओं से पीछा छूटेगा, पर शारीरिक समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। किसी की जबरदस्ती में कुछ ऐसा ना खाएं और ना कुछ ऐसा करें जो आपको शारीरिक कष्ट देकर चला जाए। अगली जो हमारी राशि है तुला, उनके विषय में भी चर्चा करते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए मैं जैसा कि देख पा रहा हूं आपको बता दूं कि इस सप्ताह आपकी राशि के जातकों के लिए कई प्रकार से चीजें पिछले काफी समय से आपके लिए ठीक चल रही हैं, पर अब कुछ चीजें आपके लिए गड़बड़ हो सकती हैं, जिसमें से मन का डर और शारीरिक समस्याएं आपको नुकसान की ओर ले जा सकती हैं। सप्ताह क्या आने वाला वर्ष भी आपके लिए थोड़ा सा नुकसानदायक रहेगा, तो उसके प्रति भी आप थोड़ी सी सावधानी रखें। शारीरिक कष्टों का निवारण हो जाएगा, पर बाकी कष्टों का निवारण होता हुआ मुझे नहीं दिखता, थोड़ा सा मुश्किल है, तो आपको उसके प्रति सावधानी रहनी चाहिए। पैसे का लेन देन, व्यापार, रोजगार, कहीं भी कुछ भी करें अतिरिक्त सावधानी के साथ करें, क्योंकि यह सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। अगली हमारी जो राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों को इस सप्ताह यात्रा से बचना चाहिए, क्योंकि यात्रा आपकी राशि के जातकों के लिए नुकसान का कारण बन सकती है, डर का कारण बन सकती है, रोग का कारण बन सकती है, दुर्घटना का कारण बन सकती है। सामाजिक तौर पर भले ही आप उस बात को छुपा ले जाएंगे, अपने आप को किसी के सामने कमजोर प्रस्तुत नहीं करेंगे, पर तकलीफें तो आपको इस सप्ताह यात्रा से होंगी ही, तो आपको उससे बचने का प्रयास करना चाहिए। अगली जो हमारी राशि है धनु। धनु राशि के जातकों के लिए सप्ताह ठीक है, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला सप्ताह है। आर्थिक तौर पर चीजें कुछ गड़बड़ हो सकती हैं, मन में थोड़ा बहुत डर होगा, लेकिन जाइए शत्रुओं से लड़िए, आप अपने शत्रुओं पर विजय पाएंगे और सामाजिक कद भी आपकी राशि के जातकों का लगातार बढ़ने वाला है। तो जाइए और जो करना है खुले मन से करिए, निश्चित तौर पर आपकी राशि के जातकों के लिए चीजें ठीक होने वाली है। अब जो हमारी मकर राशि है, तो मकर राशि के जातकों को बता दूं, भाग्य का सहारा मिलेगा, जीवन में पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, पर आर्थिक नुकसान और किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात जो निश्चित तौर पर आपके जीवन के लिए बहुत बुरा साबित हो जाए, वो भी इस सप्ताह हो सकती है। तो लोगों से मिलते समय अच्छे से उनकी परख करें, क्योंकि कोई ऐसा इस सप्ताह आपको मिलने वाला है जो आपका सप्ताह ही नहीं आपके जीवन में भी कष्ट की शुरुआत कर सकता है। तो थोड़ा सा सावधानी रखें नए लोगों से मिलते समय, बाकी आपके लिए चीजें ठीक होंगी। अगली जो हमारी राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों को इस सप्ताह अपमान का घूंट पीना पड़ सकता है। कुछ ऐसा आपके आसपास हो जाएगा जिससे आपकी राशि के जातक परेशानी में पड़ सकते हैं। तो आपको चाहिए कि सावधान रहें और कुछ ऐसा ना करें जिससे आपका अपमान हो। बाकी आपका भाग्य आपका साथ देगा और आप कई समस्याओं से बच भी जाएंगे, पर धन का खर्च आपको करना पड़ जाएगा। अगली और अंतिम राशि की ओर बढ़ते हैं, जानते हैं मीन राशि के जातकों के लिए क्या है इस सप्ताह में। तो मीन राशि के हमारे जो जातक हैं उनके लिए इस सप्ताह में जीवन में खुश है, खुशियां हैं, भाग्य का सहारा है, प्रसन्नता है। काफी बुरा जो समय चला है उस समय से छुटकारा है। धन का खर्च भी होगा, धन आएगा भी, जीवन में खुशियां भी बढ़ेंगी। अगर आपकी राशि के जातकों का किसी से कोई मनमुटाव, किसी से कोई बैर है, तो जाइए उससे बात करिए, मिलिए, बैठिए। निश्चित तौर पर आप उस समस्या को सुलझाने में सक्षम होंगे और आपके संबंधों में दोबारा मधुरता आएगी। तो इस सप्ताह आपके लिए अच्छी चीजें घटित होने वाली हैं। खर्च को लेकर थोड़ा सा बस सावधान रहिएगा, अन्यथा सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा। तो कैसा लगा आपको हमारा ये कार्यक्रम, हमें जरूर बताएं कमेंट के माध्यम से, इत्यादि और भी माध्यम है। तो आप हम हमारे कार्यक्रम से जुड़िए और जानिए कैसी स्थितियां हैं आपकी राशि के लिए, क्या सावधानियां आपको बचा सकती हैं। सब कुछ आपको हमारे कार्यक्रम में जानने को मिलता है। पुनः आप सभी मुझसे इसी स्थान पर capital TV के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे।